अगर तुम प्यार की इस खेल में नए हो तो मैं तुमें सलाह देता हूँ किसी भी लड़की से आड़ी तेड़ी कोई भी लड़की मिले उससे प्यार करना शुरू कर दो कोई लड़की तुम्हारी जीवन में आएगी तो उसके बाद लड़कीों के लाइन लग जाएगी तुमने देखा होगा जिसके बाद गल्फरेंड होती है उसके साथ दूसरी लड़की भी सेट होने के लिए तैयार होती है लेकिन जो लड़के सिंगल होते हैं वो सिंगल ही रह जाते हैं देखो होता क्या है तुम जिसे पसंद करते हो उसके पीछे पहले ही बहुत सारे लड़के पड़े होते हैं तुम खुद ही अपना competition बढ़ा लेते हो अगर तुम खेल में नए हो तो ऐसे जगा से शुरुबात करो जहां महनत कम हो और competition ना हो जब तुम्हारे जीवन में एक दू लड़किया आ जाएगी तो competition में उतरने के लाइक हो जाओगे तो तुम्हें ऐसी लड़की को पटाना है जो कम खुबसरत हो या जिसके पीछे कम लड़के हो जो आसानी से तुम से पढ़ जाए लोग गोरी खुबसरत लड़की के पीछे पड़े होते हैं जो लड़की उनकी तरब देखती भी नहीं वो उनके पीछे पागल हो जाते हैं मजड़ुवने फिरते हैं काली या कम खुबसरत लड़की को पटाने के फाइदे ये हैं उनके नकरे कम होते हैं लड़की जिसके जीवन में अब तक कोई लड़का नहीं आया वो तुम्हारे पहले प्र्पजल पर हाँ कर देती है वो तुमसे इसलिए भी ज़ादा प्यार करेगी कि तुम लड़की की शरीर नहीं बलकर उसके आत्मा से प्यार करते हो लड़किया इस बात को जानती है और मानती है कि शरीर एक दिन खतम हो जाता है जवानी हमेशा नहीं रहती वो ढल जाती है खुबसरत लड़किया इसी बात से डरती है कि मेरा बॉइफरेंड या मेरा पती क्या मुझे तब भी प्यार करेगा जब मैं इतनी खुबसरत ना रहू जब तुम कम खुबसरत या काली लड़की को लेकर घुमने निकलोगे तो बाकी लड़किया जल जाएगी वो सोचेगी ये लड़की कितनी लखी है जिसे ऐसा बॉइफरेंड मिला देखना सारी लड़किया तुमारे पीछे बढ़ जाएगी वो तुम्हे पाने के लिए दुआ करेगी कि ऐसा लड़का मुझे भी मिले तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो अपने फ्रेंड के साथ वीडियो शेयर करो कोई सवाल हो तो कमेंड करो वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आपका समय बहुत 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 ही अच्छा हो खुश रहिए अपना ख्याल रखें बबाई